हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और इस कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कुछ अच्छा कर रहे होंगे। इंजीनियर, जब भी हम किसी रोड, हाईवे और एक्सप्रेसवे की कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं तो चीज़ें सिर्फ दो तरीके से ही हो सकती हैं, या तो आपका कंक्रीट का रोड बनता है या तो आपका बिटुमिन का रोड बनता है। जो आपका बिटुमिन का रोड बनता है उसको हम बोलते हैं flexible pavement, और जो आपके flexible pavement है उसके कंस्ट्रक्शन करने का क्या प्रोसीजर होता है, flexible pavement में कौन कौन सी लेयर्स आती हैं, उसमें कौन कौन से आइटम्स बनते हैं, उसकी मेजरमेंट कैसे करते हैं, इसका वीडियो मैं ऑलरेडी लास्ट मंथ में बना चुका हूँ। और अगर आपने वो अभी तक वीडियो नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल रहा होगा, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। और इस वीडियो में आपने बहुत सारा प्यार दिखाया, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और जनाब, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं कि जो आपका कंक्रीट का रोड होता है जिसको आप बोलते हैं rigid pavement, तो एक rigid pavement के कंस्ट्रक्शन करने का क्या प्रोसीजर होता है, स्टेप बाय स्टेप उसको हम कैसे कंस्ट्रक्ट करेंगे, उसमें कौन-कौन सी लेयर्स आती हैं, एक rigid pavement में क्या-क्या आइटम बनते हैं, उसकी मेजरमेंट कैसे करते हैं, तो ये सारी चीज़ें आज आपको सीखने को मिल रही होंगी। तो दोस्तों, आप यकीन मानिए कि आने वाले कुछ मिनटों में मैं आपको विजुलाइज करा दूंगा कि जो आपका rigid pavement होता है उसके कंस्ट्रक्शन करने का क्या प्रोसीजर होता है। तो इंजीनियर्स, मैं हूं Sandeep Singh, professional estimation and billing engineer, और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर इंजीनियर्स मैं आप सभी का Reinforce के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। तो आप बस बने रहिए हमारे साथ और हम करते हैं अपने सेशन को स्टार्ट। इंजीनियर, जब भी हम किसी हाईवे का कंस्ट्रक्शन करते हैं तो ये मैटर नहीं करता है कि हम flexible pavement बना रहे हैं या फिर rigid pavement बना रहे हैं, आप किसी भी तरह का pavement बनाएं, लेकिन सबसे पहले हमें सर्वे परफॉर्म करना होता है। हम बहुत सारा सर्वे वर्क कर रहे होते हैं जिसमें आपका प्रीलिमिनरी सर्वे हो रहा होता है, आपका रिकंसन सर्वे हो रहा होता है, आपकी फाइनल अलाइनमेंट और डिटेल सर्वे हो रहा होता है, हम लोग ट्रैफिक का सर्वे भी करते हैं, टोपोग्राफिकल सर्वे भी होता है, और इन सभी सर्वे को हम लोग एनालिसिस करके एक अपना फाइनल अलाइनमेंट डिसाइड करते हैं जिसके थ्रू आप ओरिजिन से लेकर डेस्टिनेशन तक जा रहे होते हैं। और उसके बाद फिर हमारा लैंड एक्विजिशन का काम स्टार्ट होता है, जिसको आप राइट ऑफ वे बोलते हैं। ओरिजिन से लेकर डेस्टिनेशन तक आपकी गवर्नमेंट लैंड एक्विजिशन का काम कर रही होती है, और उसके बाद ही हमारा फिर किसी भी तरह के रोड के कंस्ट्रक्शन का काम स्टार्ट होता है। तो फिर चलिए आगे हम उसको समझते हैं कि जो आपका rigid pavement होता है, जिसको आप कंक्रीट का रोड बोलते हैं, उसके बनाने का क्या प्रोसीजर होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं rigid pavement step by step process. तो यहाँ पे हम समझेंगे कि जो आपकी कंक्रीट की रोड है उसके बनाने का क्या प्रोसीजर होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले जो हमारा काम होता है वो होता है आपका embankment बनाने का। जो हमारा हाईवे बनने वाला है, जो आपकी रोड बनने वाली है, जो आपकी एक्सप्रेसवे बनने वाला है, तो उसका हम सबसे पहले embankment तैयार करते हैं। अब embankment क्या होता है? किसी भी रोड कंस्ट्रक्शन का आपका फाउंडेशन होता है। जैसे आपका बिल्डिंग में फाउंडेशन होता है, उसी तरह से जो आपकी embankment होती है वो एक रोड कंस्ट्रक्शन का फाउंडेशन होता है। अब जो embankment है उसकी क्या डेप्थ होगी वो इस बात के ऊपर डिपेंड कर रही होती है। आप यहाँ पे देखेंगे मैंने एक यहाँ पे रोड का एक एल सेक्शन बनाया हुआ है, एक लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन बनाया हुआ है, जिसको आप समझ के यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपकी embankment है उसका किस तरह से कंस्ट्रक्शन होता है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जो आपकी कंक्रीट की रोड होती है उसका ये एल सेक्शन है। तो इसमें आप ध्यान से देखेंगे एल सेक्शन ऑफ रोड, यहाँ पे हमारा क्या है, एफ आर एल है।
जो हमारी रोड की टॉप सरफेस होती है उसको हम बोलते हैं एफआरएल। उसके बाद फिर ये हमारी रोड की लेयर्स आ रही होती हैं। आप यहाँ पे इस चीज़ को समझ सकते हैं कि जो कंक्रीट की रोड होती है उसमें कौन-कौन सी लेयर्स आती हैं। सबसे ऊपर हमारा क्या होता है, PQC होता है, जिसको आप बोलते हैं pavement क्वालिटी कंक्रीट। उसके बाद हमारा DLC होता है, जिसको आप ड्राई लीन कंक्रीट बोलते हैं। उसके बाद फिर हमारा GSB आता है, जिसको हम लोग ग्रेनुलर सब बेस बोलते हैं। उसके बाद फिर हमारी subgrade आती है और सबसे नीचे आपको ये embankment देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले जो हमारा कंस्ट्रक्शन किया जाता है वो embankment का कंस्ट्रक्शन किया जाता है। ये नीचे जो आप देख रहे हैं इसको हम क्या बोल रहे हैं, embankment. ये पूरी रोड का क्या होता है, फाउंडेशन होता है। अब embankment की क्या डेप्थ होगी ये डिपेंड करता है कि हम किस तरह का रोड बना रहे हैं। आप कोई विलेज रोड बना रहे हैं, कोई आप nationalhighway बना रहे हैं, स्टेट हाईवे बना रहे हैं, या फिर आप कोई expressway बना रहे हैं, तो उसके ऊपर ये डिपेंड कर रही होती है। तो यहाँ पे देखेंगे ये हमारा क्या है, FRL, finished road level, और इसके बाद ये हमारी क्रस्ट की थिकनेस है। आपका जो PQC है उसकी थिकनेस आएगी, DLC की थिकनेस आएगी, आपका GSB का थिकनेस आएगा, आपकी जो subgrade है उसकी थिकनेस आ रही होगी। तो जब हम FRL में से अपनी जो क्रस्ट की थिकनेस है वो माइनस कर देते हैं तो हमारा ETL आ जाता है, जिसको हम बोलते हैं embankment टॉप लेवल, या फिर आप उसको subgrade का बॉटम लेवल भी बोल सकते हैं। हमें कुछ नहीं करना है, केवल जो आपका FRL है, फिनिश्ड रोड लेवल, आप देखेंगे जो रोड्स डिज़ाइन होती हैं तो जब रोड की ड्राइंग्स बन के आती हैं, रोड की ड्राइंग्स में आपको TCS देखने को मिलेगा, टिपिकल क्रॉस सेक्शंस, और आपको P&P की ड्राइंग आती है जिसको हम बोलते हैं प्लान एंड प्रोफाइल की ड्राइंग। क्या बोलते हैं? प्लान एंड प्रोफाइल की ड्राइंग। तो प्लान एंड प्रोफाइल की ड्राइंग में आपको इस तरह से एक प्रोफाइल दी रहती है जिसमें आपका ये FRL होता है, उसमें से हम ये क्रस्ट की थिकनेस माइनस कर देंगे तो हमारा embankment टॉप लेवल आ जाएगा, जिसको आप subgrade का बॉटम लेवल बोल रहे हैं। और उसमें से फिर हमारा सबसे नीचे OGL होता है, जो हमारा एक्चुअल ग्राउंड सरफेस है, उसके हम लोग लेवल्स उठा के ला लेके आते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, OGL, ओरिजिनल ग्राउंड लेवल। जब आप ETL से OGL माइनस करेंगे तो हमारी डेप्थ आ रही होगी। क्या करना है, ETL से OGL माइनस करना है तो हमारी डेप्थ आ जाएगी कि जो embankment है उसका कितना डेप्थ होगा, तो उतनी डेप्थ में फिर हम लोग embankment का कंस्ट्रक्शन कर रहे होंगे, जो कि हमारी किसी भी तरह की रोड का फाउंडेशन होता है। आगे चलेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो embankment है उसकी कंस्ट्रक्शन कैसे होती है। और embankment में कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपका embankment होगा उसमें जो मिनिमम ईच लेयर थिकनेस होगी वो कितनी होगी, आपकी 100 mm होगी। और उसके बाद जो आपका मैक्सिमम ईच लेयर थिकनेस होगा वो आपका 200 mm है। यदि हमारे पास स्टैटिक रोलर है, यदि हमारे पास वाइब्रेटरी रोलर है तो हम 250 mm की लेयर डाल सकते हैं। मैक्सिमम टू मैक्सिमम, इससे ज़्यादा मैक्स हम नहीं जा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपकी जो embankment की जो हाइट होती है वो आपकी 1 मीटर, 1.5 मीटर, 2 मीटर और किसी किसी केस में 3 मीटर तक चली जाती है, तो आप 2 मीटर 3 मीटर आप एक साथ आप नहीं डाल सकते हैं, अदरवाइज आप कॉम्पैक्शन अचीव नहीं कर पाएंगे, आप डेंसिटी अचीव नहीं कर पाएंगे। तो हम लेयर वाइज ही आपकी जो लेयर्स हैं उसको हम लेइंग करा रहे होते हैं। आप यहाँ पे देखेंगे कम से कम आप 100 एमएम की थिकनेस की लेयर डाल सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आप 250 एमएम की लेयर थिकनेस डाल सकते हैं एक बार में। यदि हमारा embankment की जो डेप्थ है वो एक मीटर है तो हम 250 एमएम की कितनी लेयर डालेंगे, चार लेयर डालेंगे। आप पहले 250 एमएम का लेयर डालिए, फिर उसकी कुटाई करिए, यानी आप उसका कॉम्पैक्शन करिए, फिर आप 250 एमएम का दूसरा लेयर डालिए, उसका कॉम्पैक्शन करिए, तो आप एक प्रॉपर कॉम्पैक्शन के साथ डेंसिटी अचीव कर पा रहे होंगे। यदि आप डेंसिटी अचीव नहीं कर पाएंगे तो जो आपका बेड है embankment का वो आपका फेल हो रहा होगा। इसीलिए जो हम लोग लेयर्स हैं वो एक बार में पूरा नहीं डालते, मैक्सिमम टू मैक्सिमम आप ढाई सौ एमएम की डाल सकते हैं, वो भी यदि आपके पास वाइब्रेटरी रोलर है। नेक्स्ट देखेंगे maximum size of coarse material that be use in a embankment, वो आपका 75 एमएम होना चाहिए। आप embankment में किसी भी तरह का सॉइल यूज़ कर सकते हैं, बस वो आपका एक्सपेंसिव और आपकी ऑर्गेनिक सॉइल यूज़ नहीं होती है। जो आपके embankment बनते हैं उसमें आप ये देखेंगे इस तरह से ये आपका मिट्टी आता है, तो हम embankment में किसी भी तरह का सॉइल यूज कर सकते हैं, बशर्ते वो आपका ऑर्गेनिक और एक्सपेंसिव नहीं होना चाहिए, जैसे कि आपका ब्लैक कॉटन सॉइल होता है। तो जो भी आपकी सॉइल यूज़ हो रही है, जो भी आपका मटेरियल यूज़ हो रहा है, उसका जो मैक्सिमम साइज है वो आपका कितना होना चाहिए, 75 होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा साइज होता है तो हम उसको फिर ब्रेक करके डाल रहे होते हैं। आगे देखेंगे किस तरह से इसका कंस्ट्रक्शन होता है और जो आपकी embankment होती है उसकी जो आइटम बनती है उसको हम मीटर क्यूब में मेजर करते हैं। तो यहाँ पे देखा था आपने स्टार्टिंग में कि जो हमारा टिपर होता है, जो आपके डंपर्स होते हैं, वो यहाँ पे मिट्टी को डंप करके जाते हैं और उसके बाद ये हमारा इस तरह से डोजर आता है जो कि आपकी सॉइल को इस तरह से स्प्रेड कर रहा होता है। और इसके बाद हम लोग ग्रेडर का यूज़ करते हैं और जो आपकी लेयर होती है उसकी हम ग्रेडिंग कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे देखें किस तरह से जो हमारा embankment है उसके कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। ये हमारा डोजर मशीन है जिससे हम ये जो embankment की जो सॉइल है उसको हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, स्प्रेड कर रहे हैं। आगे चलते हैं और इसके बाद देखेंगे हमारा कौन सा नेक्स्ट लेयर आता है। जो हमारा नेक्स्ट लेयर है वो क्या है, आपकी subgrade. Embankment के बाद हम लोग क्या करते हैं, subgrade बनाने का काम करते हैं। अब subgrade क्या होता है उसको आप यहाँ पे देख लेते हैं कि जो subgrade की जो मिनिमम ईच लेयर थिकनेस है वो कितनी है, आपकी 100 एमएम। नॉर्मली आप देखेंगे जो आपकी subgrade है उसकी जो थिकनेस कितनी होती है, आपकी 500 एमएम होती है। मोस्टली केसेस में आपको सभी जगह subgrade की थिकनेस आपकी 500 एमएम देखने को मिल जाएगी। लेकिन जब हम subgrade को लेइंग कराते हैं, subgrade के लिए जब हम सॉइल डालते हैं तो जो सॉइल डालेंगे उसकी जो मिनिमम ईच लेयर थिकनेस है वो कितनी है, 100 एमएम है। और जो आपकी मैक्सिमम ईच लेयर थिकनेस है वो आपकी 200 एमएम है। यदि हमारे पास स्टैटिक रोलर है, यदि हमारे पास वाइब्रेटरी रोलर है तो वो कितनी हो जाती है, वो आपकी 250 एमएम हो जाती है यदि आपका वाइब्रेटरी रोलर है। तो आपकी जो subgrade की थिकनेस है वो आपको पता है 500 एमएम होती है, तो हम 250 250 करके दो लेयर में डाल सकते हैं। आप एक बार में 500 एमएम की subgrade की लेयर नहीं डाल सकते हैं, आप डेंसिटी अचीव नहीं कर पाएंगे, आपका बेड फेल हो जाएगा। तो नॉर्मली आप देखेंगे सभी कॉन्ट्रैक्टर के पास वाइब्रेटरी रोलर्स होते हैं, तो हम पहले एक 250 का लेयर डालते हैं, उसको फिर कॉम्पैक्ट करते हैं, फिर हम दूसरा 250 का लेयर डालते हैं, तब जाके हमारा subgrade का काम हो रहा होता है। इसके बाद देखेंगे subgrade में हमारे पास क्या है, लेवल टॉलरेंस है। तो आपका जो subgrade का जो आपकी लेवल होगी, हर लेयर का एक लेवल होता है जो कि आपको ड्राइंग्स में दिया जाता है। तो जो लेवल टॉलरेंस है उसको आप plus minus twenty M tolerate कर सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन है जो कि मोस्टली पूछा जाता है कि जो subgrade है उसकी लेवल टॉलरेंस कितनी होती है। तो प्लस माइनस ट्वेंटी एम आप subgrade का जो लेवल है उसको टॉलरेट कर सकते हैं। इसके बाद देखेंगे maximum size of coarse material कितना है आपका फिफ्टी एम एम। आप subgrade में किसी भी तरह का सॉइल यूज़ कर सकते हैं, बशर्ते वो आपका ऑर्गेनिक और आपकी एक्सपेंसिव सॉइल नहीं होनी चाहिए। बाकी आप कुछ भी यूज़ करिए और कोई इशू नहीं है, बट आपका जो मैक्सिमम साइज है मटेरियल का वो आपका 50 एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जो आपकी subgrade की आइटम बनती है as per MoRTH ministry of road and transport highway, subgrade को हम मीटर क्यूब में मेजर कर रहे होते हैं। आगे देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो subgrade है उसकी कंस्ट्रक्शन हम किस तरह से कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे हमने पहले डंपर्स और टिपर्स के थ्रू हमने यहाँ पे जो आपकी सॉइल है उसको हमने यहाँ पे डंप किया और डंप करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि जो आपका ग्रेडर है वो किस तरह से इस सॉइल की ग्रेडिंग कर रहा है। और इसके बाद फिर हम लोग इसका कॉम्पैक्शन करेंगे। आपके जो बाइबिटी रोलर्स वगैरह होते हैं आठ से दस टन का, उसका यूज करके हम इसका कॉम्पैक्शन कर रहे होते हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि subgrade का कंस्ट्रक्शन करने के बाद जो आपकी लेयर आती है वो आपकी लेयर आती है GSB की, जिसको हम बोलते हैं ग्रेनुलर सब बेस, इसको फिल्टर मीडिया भी बोला जाता है। तो जो GSB की लेयर आती है उसमें आप देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं। GSB को हम फिल्टर मीडिया फिर ड्रेनेज लेयर भी बोलते हैं, क्योंकि इससे आपका जो वाटर है वो पास हो रहा होता है। और इसकी जो मिनिमम ईच लेयर थिकनेस है वो कितनी है, डेढ़ सौ एम एम। कम से कम हम कितनी थिकनेस का लेयर डाल सकते हैं, डेढ़ सौ एम यानी छः इंच की थिकनेस हम डाल सकते हैं। और मैक्सिमम ईच लेयर आपको पता है, यदि आपके पास स्टैटिक रोलर है तो दो सौ एम एम होगा, यदि आपके पास वाइब्रेटरी रोलर है तो हम ढाई सौ एम का मैक्सिमम लेयर डाल सकते हैं। तो ये दो चीज़ें हैं। बाकी जो GSB की लेयर है वो आपको ड्राइंग में दी रहेगी, बस आपको ये ध्यान रखना है कि आप कम से कम डेढ़ सौ एम का लेयर डाल सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप ढाई सौ एम का लेयर डाल सकते हैं। उसके बाद देखेंगे कि इसमें जो लेवल टॉलरेंस होता है वो कितना होता है, प्लस माइनस सिक्स एम होता है। जो आपकी GSB की लेयर है उसको हम प्लस माइनस सिक्स एम तक टॉलरेट कर सकते हैं। और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है कि जो आपका rigid pavement होता है उसमें जो GSB की लेयर होती है उसका कितना लेवल टॉलरेंस होता है, तो प्लस माइनस सिक्स एम होता है। और यही चीज़ आपकी flexible pavement में, जब आप flexible pavement में जाएंगे, बिटुमिन की रोड में जाएंगे, तो जो आपका GSB होता है उसकी जो लेवल टॉलरेंस होती है वो प्लस माइनस टेन एम एम होती है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स और इंजीनियर्स इसमें कंफ्यूजन में रहते हैं, तो अभी आपको कंफ्यूजन में नहीं रहना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो GSB का जो लेवल टॉलरेंस होता है वो प्लस माइनस सिक्स एम होता है और उसके बाद जो GSB की आइटम बनती है उसको हम मीटर क्यूब में मेजर कर रहे होते हैं। आगे आप देखेंगे कि जो आपका GSB होता है वो किस तरह का होता है वो आपको देखने को मिलेगा। ये देखेंगे यहाँ पे ये हमारे GSB के कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। यहाँ पे देखेंगे हमारा ये वाइब्रेटरी रोलर है, आठ से दस टन कैपेसिटी का आता है, जिसके थ्रू हम लोग इसका कॉम्पैक्शन कर रहे हैं। अगर हम GSB में ग्रेडिंग की बात करें तो GSB में आपको छह तरह की ग्रेडिंग देखने को मिलेगी, first, second, third, fourth, fifth और आपकी सिक्स। छह तरह की आपकी ग्रेडिंग होती है GSB में। और आपका जीएसबी में जो एग्रीगेट का साइज आता है, मैं आपको बता दूं, ऐसे मटेरियल जीएसबी में आपका प्योर एग्रीगेट आता है। क्या आता है? जीएसबी में आपका प्योर एग्रीगेट आता है 75 माइक्रोन से लेके और 75 mm तक सभी साइजेस के एग्रीगेट आ रहे होते हैं इस जीएसबी में एज पर ग्रेडिंग। आपने कॉलेज टाइम में सीव एनालिसिस किया होगा तो उसी सीव एनालिसिस के थ्रू आपकी ग्रेडिंग की जाती है और इस जीएसबी में आपका 75 माइक्रोन से लेके 75 mm तक सभी साइजेस का एग्रीगेट आ रहा होता है। आगे चलेंगे तो जीएसबी के बाद बाकी लेयर्स हैं उसको हम एनालिसिस करेंगे। तो ये जीएसबी का इस तरह से आप देखें किस तरह से हमने इसको लेंग कराया है और उसके बाद ये आपका जो रोलर है उससे हम इसकी रोलिंग कर रहे हैं ताकि जो हमारी डेंसिटी है उसको हम अचीव कर सकें। आगे देखेंगे जीएसबी के बाद जो हमारी लेयर आती है, नेक्स्ट लेयर है हमारा DLC, जिसको हम बोलते हैं ड्राई लीन कंक्रीट। अब ड्राई लीन कंक्रीट क्या होती है? ये आपका लो ग्रेड का लो वर्केबिलिटी का कंक्रीट होता है। जैसे आपकी बिल्डिंग्स में आपका पीसीसी आता है, प्लेन सीमेंट कंक्रीट, उसी सेम तरह से आपकी जो रोड्स होते हैं, जो आपके हाईवेज होते हैं, उसमें आपको DLC देखने को मिलेगा, जिसको हम बोलते हैं ड्राई लीन कंक्रीट। ये आपकी लो ग्रेड की लो वर्केबिलिटी की कंक्रीट होती है। अगर हम इसके थिकनेस की बात करें तो जो आपका DLC है उसकी थिकनेस आपको 150 एमएम देखने को मिलेगी। जितने भी आपके एक्सप्रेस वे हैं, nationalhighway, स्टेट हाईवे, यदि आपका कोई मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड बनता है तो उसमें जो आपका DLC का थिकनेस होता है वो डेढ़ सौ एम रहता है और बाकी जो नॉर्मल रोड्स बन रही हैं वहाँ पे आपको DLC का थिकनेस आपको हंड्रेड एम देखने को मिलेगा। और यदि हम बात करें कि जो आपका DLC उसमें लेवल टॉलरेंस कितना होगा, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। तो जो DLC है उसकी लेवल टॉलरेंस आपकी प्लस माइनस सिक्स एम होती है और जो आपकी DLC का जो आइटम बनता है वो आइटम आपका मीटर क्यूब बनता है। और यहाँ पे देखेंगे हमने ऑफसेट लिखा हुआ है कि जो आपका DLC है वो आपका PQC के फेस से कितना प्रोजेक्ट करेगा, उसका क्या ऑफसेट होगा। यदि हम नॉर्मली कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, मैनुअली कंस्ट्रक्शन हो रहा है बिना किसी पेवर मशीन के, तो हम यहाँ पे 200 mm का ऑफसेट लेते हैं। PQC के फेस से जो आपका DLC का जो प्रोजेक्शन होता है वो आपका नॉर्मली हम लोग 200 mm लेते हैं यदि चीज़ें आपकी नॉर्मली हो रही हैं। तो इस तरह से ये हमारा DLC होता है, ड्राई लीन कंक्रीट। यदि हम DLC में बात करें कंक्रीट की, तो जो आपका DLC है, DLC में जो हमारा सीमेंट कंटेंट होता है, अब DLC मतलब ड्राई लीन कंक्रीट, तो उसमें आपका सीमेंट भी आएगा और एग्रीगेट भी आएगा। तो हम दोनों को डिस्कस कर लेते हैं कि जो DLC में जो आपका सीमेंट आएगा वो कम से कम आपको 150 केजी रखना है पर मीटर क्यूब एज पर डिज़ाइन। जो हमारा DLC उसमें आपका 150 केजी सीमेंट आ रहा होता है पर मीटर क्यूब में। और DLC में जो आपका एग्रीगेट आता है, तो DLC में जो एग्रीगेट आएगा वो भी आपका ग्रेडिंग के हिसाब से आता है। 75 माइक्रोन से लेके 26.5 mm तक आपका सभी साइजेस का एग्रीगेट आ रहा होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं DLC में आपकी सीमेंट आती है और एग्रीगेट आता है। सीमेंट कितना यूज करना है आपको 150 केजी पर मीटर क्यूब, और DLC में जो आपका एग्रीगेट आएगा वो आपका 75 माइक्रोन से लेके 26.5 mm तक सभी साइजेस का एग्रीगेट आ रहा होगा एज पर ग्रेडिंग। आगे चलते हैं, देखेंगे कि जो DLC है उसका किस तरह से कंस्ट्रक्शन होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये सब स्पेसिफिकेशन के बाद आप देखेंगे यहाँ पे किस तरह से DLC है उसकी जो लेंग हो रही है।
तो यहाँ पे DLC का लेइंग हो रहा है और DLC को लेइंग करने के लिए हम लोग यहाँ पे प्योर मशीन का यूज़ कर रहे हैं। यदि हम प्योर मशीन के थ्रू आपकी लेइंग करते हैं तो प्रॉपर फिनिशिंग आ रही होती है। और अभी आज के समय में जितने भी प्रोजेक्ट आ रहे हैं आप सभी में देखेंगे कि जो आपका DLC है उसको हम प्रॉपर प्योर मशीन के थ्रू ही डाल रहे होते हैं। तो ये आपका स्लिप फॉर्म प्योर मशीन आता है जिसके थ्रू हम लोग DLC को लेइंग कराने के काम करते हैं। और DLC के बगल में आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, GSB भी आपको दिखाई दे रही होगी। मैं आपको अभी यहाँ पे दिखाऊंगा। ये देखेंगे, ये जो हमारे वर्कर्स हैं इसका लेवल चेक कर रहे हैं। ये आपका पूरा क्या है, आपका GSB का काम है। उसके जस्ट बगल में हमारा एक कैरेजवे का काम चल रहा है और इसमें देखेंगे ये हमारे जो DLC उसको चेक कर रहे हैं। और यहाँ पे देखेंगे हमारा जो वाइब्रेटर उसको भी हम यूज़ कर रहे हैं ताकि हम इसका कॉम्पैक्शन कर सकें। और उसके बाद यहाँ पे देखेंगे हमारा सेपरेशन मेम्ब्रेन्स आता है। ये हमारा क्या है, एक वाइट कलर का PVC का सीट आता है जिसकी थिकनेस 125 माइक्रोन होती है और इसको PVC का सीट बोला जाता है। और नॉर्मली हम लोग इसको सेपरेशन मेम्ब्रेन्स बोलते हैं। और ये सेपरेशन मेम्ब्रेन्स आपकी DLC और PQC के बीच में आती है। DLC का कंस्ट्रक्शन करने के बाद उसके ऊपर हम ये सेपरेशन मेम्ब्रेन्स डालते हैं और इसके बाद फिर हम लोग PQC के कास्टिंग कर रहे होते हैं, PQC डाल रहे होते हैं। अब मुद्दा ये है कि सेपरेशन मेम्ब्रेन्स क्यों डाला जाता है। ये सेपरेशन मेम्ब्रेन इसलिए डाला जाता है क्योंकि DLC की लेयर है और इसके ऊपर आपका क्या आएगा, PQC का लेयर होगा और उसके ऊपर से फिर जब आपका व्हीकल मूवमेंट होगा तो इन दोनों के बीच में आपका फ्रिक्शन डेवलप हो रहा होगा। जब दो लेयर एक दूसरे के ऊपर मूव करेंगी तो उसमें क्या डेवलप होता है, फ्रिक्शन डेवलप होता है। फ्रिक्शन डेवलप होगा तो आपकी फ्रिक्शनल स्ट्रेसेस डेवलप हो रही होंगी और इससे आपके क्रैक्स आने की पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। तो दो लेयर के बीच में फ्रिक्शन को रिड्यूस करने के लिए हम लोग यहाँ पे सेपरेशन मेम्ब्रेन्स का यूज़ करते हैं। और इसके साथ साथ इसका दूसरा काम होता है कि इसके ऊपर DLC के ऊपर हम लोग PQC कास्ट करने वाले हैं। जो PQC का जो मॉइस्चर कंटेंट है उसको होल्ड करने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए भी हम इस पॉलीथीन सीट का यूज़ करते हैं। तो ये हमें पूरी जो आपकी DLC है उसके ऊपर हमें बिछा देना है और इस तरह से बिछाना है कि इसमें ये एक भी सल नहीं आने चाहिए। अभी आपको यहाँ पे ये बहुत सारे सल दिख रहे हैं, एकदम स्मूथ आपको इसकी लेइंग करानी है ताकि इसके ऊपर आपको ये एक भी सल ना दिखाई दें। और इसके ऊपर से फिर आप देखेंगे कि आगे किस तरह से हम लोग काम करते हैं। तो ये देखेंगे इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, इसमें जॉइंट बनते हैं। मैं आपको बता दूं कि जितने भी आपके कंक्रीट के पेमेंट्स बनते हैं, आपका rigid pavement बन रहा है, कंक्रीट की रोड बन रही है, तो बिना जॉइंट के आप किसी भी Concrete Road की आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि आप कंक्रीट की रोड बना दें और उसमें जॉइंट्स ना देना पड़े। जॉइंट अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे ब्रीफ करना चाहूँगा। यदि आप जॉइंट को डिटेल में समझना चाहते हैं कि जॉइंट क्या होता है, जॉइंट हम क्यों देते हैं, कितने टाइप का जॉइंट आता है, जॉइंट के लिए इनिशियल कटिंग कैसे होती है, फाइनल कटिंग कैसे होती है, उसमें फिलिंग कैसे होती है, उसमें सीलिंग कैसे होती है, ये सारी चीज़ें आप सीखना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन भर दीजिए। कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइए, तो मैं आपको आने वाले समय में एक जॉइंट पे प्रॉपर डिटेल वीडियो लेके आ रहा हूँ। लेकिन अभी मैं आपको यहाँ पे समराइज़ कर देता हूँ कि जो आपका टेम्परेचर वेरिएशन होता है तो उसकी वजह से जो हमारी rigid pavement की जो स्लैब होती है वो कंक्रीट की होती है, तो उसमें एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन होता है और इसकी वजह से उसमें क्रैक्स आने की पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। तो हम वहाँ पे जॉइंट दे रहे होते हैं और दो तरह के जॉइंट आपको देखने को मिलेंगे, एक आपका ट्रांसफ़र जॉइंट होता है और एक आपकी लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट होती है। और ट्रांसफ़र जॉइंट में आपके कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन जॉइंट आ रहे होते हैं, जिसमें आपका डबल बार लेइंग किया जाता है, और एक आपका लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट आता है जिसमें आपका टाई बार लेइंग किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि DLC का कंस्ट्रक्शन करने के बाद और उसके ऊपर सेपरेशन मेम्ब्रेन्स डालने के बाद हम लोग जो डबल बार हैं और जो टाई बार हैं उसकी लेइंग कराते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे अलोंग द रोड ब्रेथ, जो रोड की ब्रेथ है उस रोड की ब्रेथ में हमारा क्या आता है, एक्सपेंशन जॉइंट और contractionjoint आता है। तो इसमें हम लोग ये डबल बार डालते हैं और जो हमारा along the length of road हमारा लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट आता है उसमें हमारा टाई बार आता है। तो ये डोबेल और टाई बार है जिसको हम लोग यहाँ पे मैनुअली डाल रहे हैं। अब मैनुअली क्यों डाल रहे हैं, हमारी दो तरह से मशीन होती है। जो आपका PQC डालने के लिए हमारा पेवर मशीन आता है, रेड गन का स्लिप फॉर्म पेवर मशीन आता है विथ इलेक्ट्रॉनिक सेंसर। यदि हमारे पास एडवांस पेवर मशीन है तो उसमें जो आपके डोबेल बार हैं, जो टाई बार हैं, वो आपके ऑटोमेटिकली वो डाल देता है। हमें इस तरह से लेइंग कराने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप देखेंगे तो हमने यहाँ पे डोबेल बार और टाई बार यहाँ पे मैनुअली डाले हुए हैं। लेकिन यदि हम एडवांस मशीनरी का यूज़ करेंगे तो हमारा ये डोबेल बार टाई बार उसमें इंसर्टेड रहते हैं, वो ऑटोमेटिकली लेइंग करा देता है। मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगा, लेकिन एडवांस मशीनरी नहीं है, हम लोग नॉर्मल पेवर मशीन का यूज़ कर रहे हैं। तो इस तरह से आपको ये डोबेल बार और टाई बार डालने पड़ेंगे। तो डोबेल बार टाई बार को अभी हमने ब्रीफ किया हुआ है, और यदि आप कहेंगे तो आपके लिए हम एक डिटेल सेशन ला रहे होंगे जिसमें हम सारे डबल बार को, टाई बार को, सभी तरह के जॉइंट्स को डिटेल में डिस्कस कर रहे होंगे। आगे चलते हैं तो आगे आप देखेंगे इसके बाद हमारा PQC की लेइंग का काम स्टार्ट होता है। और जो PQC है मतलब हमारी टॉप लेयर है pavement क्वालिटी कंक्रीट, तो ये देखेंगे इस तरह से ये हमारी PQC का कंस्ट्रक्शन काम स्टार्ट हो जाएगा। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें वहाँ पे जो मैंने आपको दिखाया था वो दिखाया था कि जो आपके डबल बार हैं, टाई बार हैं, उनको हम मैनुअली लेइंग करा रहे हैं। और यहाँ पे देखेंगे हम लोग एडवांस स्लिप फॉर्म का आपका पेवर मशीन यूज़ कर रहे हैं विथ इलेक्ट्रॉनिक सेंसर। तो इसमें आप देखेंगे ऑलरेडी डबल बार और टाई बार किस तरह से डाले जाते हैं। यहाँ एक मशीन है और इसमें साइड में बहुत सारे डबल बार और टाई बार रखने का जगह होता है, वो ऑटोमेटिकली इंसर्ट कर देता है। आप ये देखेंगे यहाँ पे किस तरह से वो डबल बार और टाई बार को PQC में ऑटोमेटिकली इंसर्ट कर रहा है। हमें उस तरह से लेइंग कराने की ज़रूरत नहीं है, ये सारे डबल बार टाई बार रखे होते हैं और इस तरह से आपका ये प्रॉपर लेइंग कर देता है। तो ये हमारा ये एडवांस मशीन होता है जो कि प्रॉपर लेइंग कर रहा होता है। इसके बाद आगे देखेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखेंगे किस तरह से मशीन के थ्रू जो आपके डबल बार है उसको लिंक किया जा रहा है। लेकिन ये सब आपकी एडवांस मशीनरी में ही पॉसिबल है, अगर हमारे पास नहीं है तो फिर नॉर्मली आपको उसी तरह से मैनुअली लिंक करना पड़ेगा। तो ये हमारा PQC होता है। PQC का हम स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। PQC यानी pavement क्वालिटी कंक्रीट, जो कि आपकी हाई स्ट्रेंथ का, हाई ग्रेड का एक डिजाइन मिक्स कंक्रीट होता है, जिसमें हम लोग डिजाइन मिक्स कंक्रीट यूज़ कर रहे होते हैं। M thirty, M thirty five, M forty का कंक्रीट यूज़ होता है और इसकी जो थिकनेस है वो आपकी डेढ़ सौ एम से तीन सौ एम या फिर इससे भी ज़्यादा हो सकती है एज पर डिज़ाइन। और इसमें जो लेवल टॉलरेंस होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लस माइनस फाइव एम का लेवल टॉलरेंस होता है। इसकी अगर मेजरमेंट की बात करें तो हम इसको मीटर क्यूब में मेजर कर रहे होते हैं। यहाँ पे देखेंगे ये आपका एडवांस आपका पेवर मशीन है जिसको हम स्लिप फॉर्म पेवर बोलते हैं। तो ये आपका एडवांस मशीनरी है जिसके थ्रू आपका ये PQC के कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। यदि हम PQC की एग्रीगेट की बात करें, PQC यानी कंक्रीट है तो उसमें आपका सीमेंट आएगा और आपकी एग्रीगेट आएगी। तो जो PQC में जो आपका एग्रीगेट आ रहा है उसमें क्या एग्रीगेट का साइज़ रहेगा? तो अगर हम PQC में एग्रीगेट की साइज़ की बात करें तो 75 माइक्रोन से लेके आपका 31.5 mm तक सभी साइजेस का एग्रीगेट आ रहा होता है एज पर ग्रेडिंग। यदि हम इसमें सीमेंट कंटेंट की बात करें तो जो इसमें आपका सीमेंट कंटेंट होता है वो आपका 360 केजी पर मीटर क्यूब में हम लोग यूज़ कर रहे होते हैं। एटलीस्ट कम से कम आपको एज पर नॉर्थ 360 केजी सीमेंट यूज़ करनी होती है पर मीटर क्यूब में। यदि आप फ्लाई एश यूज़ करना चाहते हैं तो सीमेंट को आप 20% रिप्लेस कर सकते हैं फ्लाई एश को यूज़ करने के बाद। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आप देखेंगे आगे का क्या प्रोसेस होता है। तो ये देखेंगे किस तरह से हमारा यहाँ पे काम चल रहा है। ये देखेंगे ये हमारा पेवर मशीन है और हमने यहाँ पे कंक्रीट डाला हुआ है और उस कंक्रीट को हम इस एक्सकवेटर से आगे बिछा रहे हैं और उसके बाद ये हमारा स्लिप फॉर्म पेवर है वो आपका मूव करेगा और आपका जो PQC है उसकी लेइंग हो रही होगी। तो यहाँ पे आप देखेंगे किस तरह से ये हमारी जो PQC है उसकी लेयर की फ्लोटिंग और फिनिशिंग का काम चल रहा है। ये आपकी फाइनल फिनिशिंग और ये फ्लोटिंग का यहाँ पे काम चल रहा है। और उसके बाद देखेंगे क्या प्रोसेस होता है। ये पूरा फ्लोटिंग और फिनिशिंग का ही प्रोसेस है जो आप अभी यहाँ पे देख रहे हैं। ये आपकी एडवांस मशीनरी होती है, उसमें इस तरह से चीज़ें होती हैं। और उसके बाद नेक्स्ट क्या प्रोसेस होता है, तो जब हमारी फ्लोटिंग और फिनिशिंग की प्रोसेस हो जाती है तो उसके बाद हम लोग टेक्सचरिंग करते हैं। तो ये जो प्रोसेस आपको यहाँ पे दिख रही है, जब आप रोड के ऊपर मूव करते होंगे तो आपको उसमें ग्रुप्स दिखाई देते होंगे। तो प्रोसेस हमारी टेक्सचरिंग कहलाती है। और ये टेक्सचरिंग करके हम लोग जो फ्रिक्शन है उसको थोड़ा सा बढ़ा रहे होते हैं, नहीं तो फ्रिक्शन आपका बहुत कम होता है। टेक्सचरिंग करने का थोड़ा सा हमारा फ्रिक्शन बढ़ जाता है, जिससे आपकी जो राइडिंग क्वालिटी है वो आपकी इंप्रूव हो रही होती है। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, टेक्सचरिंग बोलते हैं। अब टेक्सचरिंग भी दो तरह से होती है। यदि आपका गरीब टाइप का प्रोजेक्ट है तो उसमें आप नॉर्मल मशीन यूज़ करेंगे तो फिर आपको ये मैनुअली टेक्सचरिंग करनी पड़ेगी। तो टेक्सचरिंग मैनुअली होगी या तो मशीन से होगी। यदि हमारे पास एडवांस मशीन है तो मशीन के थ्रू ही हमारी टेक्सचरिंग हो जाती है, अगर नहीं है तो हम इस तरह से मैनुअली फिर हमें टेक्सचरिंग करनी पड़ेगी। और टेक्सचरिंग भी दो तरह से होती है, एक टेक्सचरिंग होती है आपकी ट्रांसफर डायरेक्शन में और दूसरी टेक्सचरिंग होती है आपकी लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में। तो जो आपके स्कोप ऑफ प्रोजेक्ट में है, जो आपके कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट में है, उस तरह की आपको टेक्सचरिंग करनी है। यहाँ पे जो आप टेक्सचरिंग देख रहे हैं, ये जो टेक्सचरिंग है वो आपकी ट्रांसफ़र डायरेक्शन में है, जो कि मोस्टली आपको देखने को मिलेगा। टेक्सचरिंग में क्या होता है कि जो टेक्सचरिंग जब हम करते हैं तो उसकी जो थिकनेस है वो आपको तीन एम रखनी है और इसकी जो डेप्थ है वो आपकी तीन से चार एम होती है और इसकी जो स्पेसिंग होती है वो आपकी दस से बीस एम आपको देखने को मिलती है। तो ये हमारा ट्रांसफ़र डायरेक्शन में टेक्सचरिंग हो रही है और ये मैनुअली टेक्सचरिंग हो रही है। अभी मैं आपको मशीन के थ्रू भी दिखाऊंगा कि यदि हमारे पास एडवांस मशीन है तो किस तरह से टेक्सचरिंग होती है, देखेंगे। ये हमारे पास एडवांस मशीन है जिसके थ्रू यहाँ पर टेक्सचरिंग कर रहे हैं, जिसके थ्रू हमारा थोड़ा सा फ्रिक्शन आपका इंक्रीज हो रहा होता है। अब यहाँ पे जो टेक्सचरिंग की जो ग्रुप्स हैं तो उसकी जो थिकनेस है वो आपकी तीन एम है और इसकी जो डेप्थ है वो आपकी चार एम के आसपास होगी और इसकी जो स्पेसिंग होती है वो आपकी दस से बीस एम होती है। ये हमारा एडवांस मशीनरी के थ्रू यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, टेक्सचरिंग कर रहे हैं। और ये जो टेक्सचरिंग है वो हमारी क्या है, ट्रांसफर डायरेक्शन में टेक्सचरिंग हो रही है। यहाँ पे देखेंगे ये आपको लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में भी यहाँ आपको आपको टेक्सचरिंग देखने को मिलेगी, ये देखेंगे।
ये भी हमारे पास एडवांस मशीन है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हम लोग किस एडवांस मशीन के थ्रू किस तरह से हमारी ये लॉन्गिट्यूडनल टेक्सचरिंग हो रही है। ये जो टेक्सचरिंग है वो आपकी अलॉन्ग द लेंथ है। तो यहाँ पे जो आप टेक्सचरिंग देखेंगे सेम इस टेक्सचरिंग की जो थिकनेस है वो आपकी तीन एम है, इसकी जो डेप्थ है वो तीन से चार एम होगी। लेकिन जिसकी जो स्पेसिंग होती है, जो लॉन्गिट्यूडनल टेक्सचरिंग होती है, उसकी जो स्पेसिंग होती है वो आपकी अठारह से बीस एम होती है। और हमें टेक्सचरिंग ये जब भी हम ये लॉन्गिट्यूडनल टेक्सचरिंग करें तो ये टेक्सचरिंग हमें मतलब बिल्कुल एज ऑफ pavement से स्टार्ट नहीं करनी है। एज ऑफ pavement से एटलीस्ट आप यहाँ पे देखेंगे तो हमें ये सेवेंटी फाइव एम का गैप यहाँ पे रखना होता है। और उसके बाद जहाँ जहाँ पे हमारी रोड मार्किंग आती है वहाँ वहाँ पे हम टेक्सचरिंग नहीं करते, क्योंकि वहाँ पे हम लोग आपका थर्मोप्लास्टिक पेंट कर रहे होते हैं जो वाइट कलर की रोड मार्किंग होती है, तो वहाँ पर टेक्सचरिंग नहीं होती है। इसके बाद देखेंगे क्या होता है, टेक्सचरिंग करने के बाद आगे की क्या प्रोसेस होती है वो आप देखेंगे। तो इसके बाद आप ये देखेंगे हम लोग यहाँ पे एक वाइट कलर का लिक्विड स्प्रे कर रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, curingcompound बोलते हैं। तो आफ्टर द टेक्सचरिंग प्रोसेस हमें क्यूरिंग करनी होती है। तो ये क्यूरिंग बाई कंपाउंड होती है। कौन सा कंपाउंड होता है आपका resin based aluminized reflecting curing compound का हम इसमें यूज़ कर रहे होते हैं, जिसके थ्रू इसकी क्यूरिंग होती है। अब हम इसकी क्यूरिंग क्यों कर रहे हैं, इसकी जो क्यूरिंग है वो आपको सरफेस पे तो करनी करनी है, इसके साथ साथ इसकी जो साइड्स होती हैं ये देखेंगे यहाँ पे जो ये आपका PQC का साइड है इस पर भी आपको क्यूरिंग करनी है, और इसकी जो टॉप सरफेस है उस पर भी क्यूरिंग करनी है। जो क्यूरिंग है वो हमारी मशीनरी के थ्रू हो रही है। यदि हमारे पास एडवांस मशीनरी है तो उसके थ्रू हम यहाँ पे क्यूरिंग कर सकते हैं। क्यूरिंग में आपको पता है कौन सा कंपाउंड यूज़ करना है। क्यूरिंग में आपको जो कंपाउंड यूज़ करना है वो आपका resin based aluminized reflecting curing compound आपको यूज़ करना है। क्यूरिंग आप मैनुअली भी कर सकते हैं, देखेंगे आगे आपको पता चलेगा कि हम लोग यहाँ पे मैनुअल क्यूरिंग भी करते हैं। यदि आपके पास <laughs> एडवांस मशीनरी नहीं है तो फिर आपको मैनुअली क्यूरिंग भी आपको करनी पड़ेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखेंगे हमारा मैनुअल क्यूरिंग हो रहा है। यदि हमारे पास पैसे नहीं है, कम बजट है, एडवांस मशीनरी नहीं है, तो आप इस तरह से आपका मैनुअल क्यूरिंग होता है, जिसमें हम लोग जो आपका curingcompound है उसको आपका स्प्रे किया जाता है। अब ये क्यूरिंग क्यों होता है उसको भी आप पहले समझ लीजिए। क्यूरिंग हम इसलिए करते हैं ताकि आपका, आपको पता है सीमेंट को जब वाटर में मिक्स किया जाता है तो आपका हीट ऑफ हाइड्रेशन का प्रोसेस होता है, आपकी हीट लिबरेट होती है। उस हीट को काउंटर करने के लिए हमें क्यूरिंग करनी पड़ती है। क्यूरिंग करने का मतलब ये नहीं है कि आप उसके ऊपर पानी डालते जाएं, पानी डालते जाएं। क्यूरिंग करने का मतलब ये होता है कि जो हमारा कंक्रीट है उसके अंदर जो मॉइस्चर कंटेंट है उससे हमें मेंटेन करके रखना है, उसको हमें होल्ड करके रखना है, इसलिए हम क्यूरिंग कर रहे होते हैं। तो इनिशियली टेक्सचरिंग करने के बाद आपकी जो क्यूरिंग होती है वो क्यूरिंग बाई कंपाउंड की जाती है, जिसमें हम लोग resin based reflectorise curingcompound का यूज़ कर रहे होते हैं। अब उसके बाद क्या होता है, उसके बाद हमें इनिशियल कटिंग करनी होती है। आपको पता है कि कटिंग कितनी इंपॉर्टेंट है। यदि हम कटिंग नहीं करेंगे तो आपके जॉइंट्स नहीं बनेंगे और आपका इनिशियल क्रैक्स आपको देखने को मिलेंगे। तो जॉइंट्स बनाने के लिए हमें कटिंग करनी पड़ती है और सबसे पहले हमारा इनिशियल कट लगता है, और जो आपका इनिशियल कट लगता है वो आपको PQC की कास्टिंग करने के बाद विद इन टेन टू ट्वेल्व आवर्स के अंदर आपको इनिशियल कटिंग करनी होती है। कब करनी होती है? PQC की कास्टिंग करने के बाद विथिन टेन टू ट्वेल्व आवर्स आपको क्या करना पड़ता है, इनिशियल कटिंग करनी पड़ती है। तो यहाँ पे ये देखेंगे जो आपकी कटिंग मशीन है उससे हम लोग यहाँ पे कटिंग कर रहे हैं। तो जो आपका इनिशियल कट मारा जाता है, तो जो इनिशियल कट होता है उसकी जो थिकनेस होती है वो तीन एम होती है और इस इनिशियल कट की जो डेप्थ होती है वो one by third of slab thickness होती है। यदि आपकी स्लैब थिकनेस तीन सौ एम की है तो आपका हंड्रेड एम का इनिशियल कट लगेगा थ्री एम थिकनेस का। तो ये देखेंगे यहाँ पे हम लोग कटिंग मशीन के थ्रू आपका इनिशियल कट लगाया जा रहा है और यहाँ पे हम लोग पानी भी साथ में डालते हैं ताकि जो आपका मशीन है वो आपकी गर्म नहीं हो और जो आपके एजेस हैं वो आपके एकदम शार्प हों। तो कटिंग करने के बाद इसके बाद फिर आप इस तरह से भी क्यूरिंग कर सकते हैं। आप देखेंगे कि यहाँ पे हमने गनी बैग का या फिर आप इसको हेजल बैग भी बोलते हैं, तो गनी बैग के थ्रू हम लोग अपनी जो PQC की सरफेस है उसको वेट रखने की कोशिश करते हैं ताकि उसका जो मॉइस्चर कंटेंट है वो बना रहे। तो ये इस तरह से गनी बैग्स के थ्रू भी हम आपकी क्यूरिंग करते हैं। तो क्यूरिंग तीन तरह से आपको देखने को मिल सकती है। एक तो आपका क्यूरिंग बाई कंपाउंड मैंने बताया था, ये हमारा दूसरा क्यूरिंग है, क्यूरिंग बाई आपके गनी बैग्स या फिर आप इसको हेजल बैग भी बोल सकते हैं, जो कि हमारा जो PQC की सरफेस है उसका जो मॉइस्चर है उसको मेंटेन करने में हेल्प करेंगे और आपके उसके थ्रू इनिशियल क्रैक्स नहीं आ रहे होंगे। तो ये आपका क्यूरिंग होता है। और आगे देखेंगे तो क्यूरिंग का एक मेथड और आपको मिलेगा पॉन्डिंग मेथड। तो ये देखेंगे ये हमारा क्यूरिंग का क्या है, पॉन्डिंग मेथड है, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, पॉन्ड बना के ऊपर आपका जो वाटर है उसको हम फिल कर देते हैं ताकि हमारा जो मॉइस्चर कंटेंट है वो आपका बना रहे। तो जब ये क्यूरिंग का पूरा प्रोसेस हो जाता है तो उसके बाद फिर हमें क्या करना पड़ता है, एटलीस्ट आपको जो क्यूरिंग करनी है, मुद्दा ये भी होगा कि सर क्यूरिंग कितनी करनी है, तो जो क्यूरिंग है वो आपको एटलीस्ट आपको फोर्टीन डेज़ की तो क्यूरिंग करनी है, कम से कम आपको चौदह दिन क्यूरिंग करनी है, तभी जाके आपकी जो कंक्रीट है उसमें एक पर्टिकुलर स्ट्रेंथ आ रही होती है, जो भी आपकी डिज़ाइन स्ट्रेंथ है। और क्यूरिंग का प्रोसेस पूरा कंप्लीट करने के बाद हम लोग क्या कर रहे होते हैं, आपकी फाइनल कटिंग कर रहे होते हैं। दो तरह के कट होते हैं, एक इनिशियल कट मारा जाता है और पूरा प्रोसेस होने के बाद हमें एक फाइनल कटिंग करनी होती है। तो जो फाइनल कटिंग होती है तो जो भी हमारे जॉइंट्स हैं ट्रांसफर डायरेक्शन में और लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में, तो दोनों में हमारी फाइनल कटिंग हो रही होती है। फाइनल कटिंग में जो हम ग्रुप कट करते हैं वो आपकी टेन एम का होता है, टेन एम थिकनेस और आपका ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव एम आपकी डेप्थ की हम लोग फाइनल कटिंग करते हैं। फाइनल कटिंग कितनी करते हैं, उसकी थिकनेस टेन एम रखनी है और इसकी जो डेप्थ है वो आपको बीस से पच्चीस एम रखनी है, वो आपकी फाइनल कटिंग हो रही होती है। इस तरह से देखेंगे आपकी जो मशीन है उसका हम यूज़ करके यहाँ पे फाइनल कटिंग कर रहे हैं। और जब कटिंग करें तो पानी डालना बहुत ज़रूरी है ताकि आपकी जो मशीन है वो आपकी वो गर्म ना हो और आपके जो शार्प एजेस आए। तो ये देखेंगे इस तरह से जो आपको यहाँ पे दिख रहा है और ये जो आपका गैप है वो कितना है, टेन एम है। इनिशियल कटिंग में जो गैप था वो तीन एम था, जब हमने फाइनल कटिंग की तो ये गैप हमारा कितना हो गया, टेन एम हो गया और इसकी जो थिकनेस है वो आपकी पच्चीस एम हो गई है आपकी फाइनल कटिंग करने के बाद।
इसके बाद देखेंगे कि क्या प्रोसेस होता है। तो फाइनल कटिंग करने के बाद आपको दो चीज़ें देखने को मिलेंगी, एक आपका हमें फिलिंग करना होता है, दूसरी हमें आपको सीलिंग करनी होती है। जॉइंट बनाना ही काफ़ी नहीं है, जॉइंट बनाने के बाद हमें फिलिंग और सीलिंग का भी प्रोसेस करना होता है। यदि आप फिलिंग और सीलिंग नहीं करेंगे तो जो आपके जॉइंट्स हैं वो जॉइंट्स आपके ख़राब हो रहे होंगे, उसमें आपकी धूल मिट्टी और पानी आके जा रहा होगा तो आपका जो pavement है वो फेल हो रहा होगा। तो हमें जॉइंट्स बनाने के बाद इनिशियल कटिंग होती है, उसके बाद फाइनल कटिंग होती है और फाइनल कटिंग के बाद हम लोग क्या करते हैं, जो जॉइंट होता है उसकी फिलिंग करते हैं। और जॉइंट में फिलिंग करने के लिए हमारे पास तीन मटेरियल होते हैं। ये सिंथेटिक फिलर बोर्ड है और यहाँ पे देखेंगे एक हमारा ये डिबॉन्डिंग स्ट्रिप है और तीसरा हमारा क्या है, बैकअप रोड है। तो मोस्टली आपको कंस्ट्रक्शन में ऐसे फिलिंग आपको बैकअप रोड देखने को मिलेगा। और इसके बाद आप देखिए किस तरह से फिलिंग होती है वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो ये देखेंगे जो हमारा फाइनल कटिंग करने के बाद टेन एम थिकनेस का जो ग्रुप बना था उसमें ये देखेंगे हम लोग किस तरह से ये बैक रॉड डाला है। तो ये बैक रॉड होने के बाद हम लोग यहाँ पे क्या कर देते हैं, टेप लगा देते हैं। और टेप लगाने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे, टेप हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि जो PQC की सरफेस है वो ख़राब नहीं हो। और टेप लगाने के बाद हम इसमें प्राइमर डालते हैं और प्राइमर डालने के बाद फिर इसमें सीलिंग का प्रोसेस किया जाता है। और सीलिंग करने के लिए आप तीन मटेरियल का यूज़ कर सकते हैं। आपके पास hot pour rubberised bitumen sealant होता है, अदरवाइज आप कोल्ड पॉलीसल्फाइड सीलेंट का यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो यदि आपके पास कोल्ड सिलिकॉन सीमेंट है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो तीन सीलेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, हॉट रबराइज्ड बिटुमिन, पॉलीसल्फाइड और आपका सिलिकॉन। तो ऐसे सीलेंट आपके तीन मटेरियल हैं जिसका यूज़ करके आपके जो जॉइंट है उसको आप सील कर सकते हैं। ये देखेंगे किस तरह से यहाँ पे हमारी सीलिंग का काम चल रहा है। तो टेप लगाने के बाद देखिए हमने ये प्रॉपर तरह से हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सिलिकॉन डाल रहे हैं और उसके बाद हम इसको प्रॉपर तरह से फिल कर रहे हैं ताकि जो आपका सीलेंट है वो आपका अंदर तक चला जाए। और उसके फिर हम ये टेप निकाल देते हैं जिससे आपको प्रॉपर फिनिश मिल रही होती है। और यहाँ पे देखिए हम लोग ये आपका हॉट रबराइज्ड बिटुमिन डाल रहे हैं। ये इम्प्रॉपर कंस्ट्रक्शन हो रहा है, हमें प्रॉपर टेप लगानी चाहिए ताकि आपको प्रॉपर फिनिशिंग मिले और आपकी चीज़ें ख़राब नहीं हो। तो उसके बाद आप देखिए क्या प्रोसेस होता है। जब हमारा सीलिंग का कंप्लीट हो गया, सीलिंग का काम कंप्लीट करने के बाद हमें क्या करना है, roadfurniture का काम स्टार्ट होता है। रोड फर्नीचर्स क्या होते हैं, वो फर्नीचर्स नहीं है जिस पे आप बैठ के अभी वीडियो देख रहे हैं। रोड फर्नीचर्स वो फर्नीचर्स होते हैं जो कि ट्रैवलिंग के दरमियान रोड यूजर्स को गाइड कर रहे होते हैं, ट्रैफिक को रेगुलेट कर रहे होते हैं और उसको कंट्रोल करने का काम करते हैं। तो ये सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो थ्रू आउट रोड आपके रोड फर्नीचर्स लगाए जाते हैं जिसमें आपका क्रैश बैरियर है, रोड की मार्किंग्स हैं, ट्रैफिक लाइट्स हैं और सारे भी तरह के रोड सिग्नल्स वगैरह आ रहे होते हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं। रोड फर्नीचर्स पे हमने एक ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना रखा है जो कि मैंने लास्ट मंथ में बनाया था। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं कि रोड फर्नीचर्स क्या होते हैं और क्यों यूज़ करते हैं, कितने तरह के रोड फर्नीचर्स होते हैं और उसमें कौन से आइटम बनते हैं। तो इस तरह से एक रोड बनाने का प्रोसेस कंप्लीट होता है। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि जो आपके rigid pavement होते हैं उनके कंस्ट्रक्शन करने का क्या प्रोसेस होता है। I hope आपको समझ में आया होगा कि rigid pavement के कंस्ट्रक्शन करने का क्या प्रोसेस होता है। इंजीनियर यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे आप लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिए ताकि वो लोग भी सीख पाएँ कि क्या प्रोसेस होता है। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, तो इसी तरह से आपको क्वालिटी कंटेंट मिलता रहेगा। Thank you so much, see you in next video, till then keep learning and keep exploring.